आम आदमी पार्टी ने Sanjay Singh को एक बार फिर से राज्यसभा के लिए मौका दिया है। दिल्ली की तीन राज्यसभा सीटों पर 19 तारीख को चुनाव होने हैं और हमारे साथ इस वक्त आम आदमी पार्टी के उत्तरप्रदेश के अध्यक्ष मौजूद हैं सभाजीत जी। ये बताइए कि Sanjay Singh प्रभारी भी रहे हैं उत्तरप्रदेश के, अभी भी प्रभारी हैं वो, किस तरह से अब उत्तरप्रदेश में तैयारी रही? क्या नामांकन के लिए तमाम जो कार्यकर्ता हैं वो दिल्ली आएंगे उत्साहवर्धन के लिए?
उत्तरप्रदेश के प्रभारी और हम सबके नेता सांसद Sanjay Singh जी को दोबारा राज्यसभा में भेजने के लिए मैं पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक दिल्ली के मुख्यमंत्री माननीय arvindkejriwal जी का उत्तरप्रदेश की इकाई की तरफ से हम, हम उनका आभार व्यक्त करते हैं, धन्यवाद देते हैं कि सड़क से लेकर सदन तक आवाज उठाने वाले Sanjay Singh को दोबारा उन्होंने मौका दिया। और जहां तक नामांकन का सवाल है, पार्टी कार्यकर्ताओं में जबरदस्त उत्साह है, लोगों के लगातार फोन आ रहे हैं, लोग ये पूछ रहे हैं कि नामांकन कब होगा। जैसे ही तारीख, तारीख का जो है एक ऐलान होगा, निश्चित तौर पर कार्यकर्ता उत्तरप्रदेश से आएंगे।
उत्तरप्रदेश में क्या आप लोग अभी प्रदर्शन कर रहे हैं और क्या तैयारी है आपकी आगामी चुनावों को लेकर? क्या, आ, ये भी है कि जब से Sanjay Singh, आ, जेल गए हैं तो थोड़ा असर पड़ा है रणनीति में?
देखिए, उत्तरप्रदेश में लगातार हम लोग, अ, डोर टू डोर कैंपेन भी कर रहे हैं, हमारी सभाएं भी चल रही हैं, सम्मेलन भी चल रहे हैं और जो पार्टी का निर्देश होता है, सांसद जी का निर्देश होता है, उस निर्देश के तहत हम सारे लोग उत्तरप्रदेश के अंदर संघर्ष भी कर रहे हैं। दिल्ली सरकार का जो काम का मॉडल है, arvindkejriwal के सरकार का, उसको लेकर हम गांव-गांव घर-घर जा रहे हैं। हमारे पास एक मजबूत संगठन भी है और जहां तक चुनाव का सवाल है, जो पार्टी का फैसला होगा जो हिसाब से हम लोग काम करेंगे।
क्योंकि सीट शेयरिंग को लेकर काफी चर्चा है, तो आपके लिए वो भी एक चुनौती होगा।
भाई, पार्टी, हमने आपसे कहा कि पार्टी का हमारा जो शीर्ष नेतृत्व है वो जो निर्णय करेगा उस हिसाब हम से उत्तरप्रदेश में काम करेंगे।
साथ ही, अ, किस तरह से आने वाले दिनों में, अ, समर्थन की आप लोग तैयारी कर रहे हैं Sanjay Singh के लिए? क्या आप लोग कोई और प्रदर्शन भी, अ, प्लान कर रहे हैं?
देखिए, उत्तरप्रदेश में तो हम लोग ये उम्मीद कर रहे हैं कि बहुत जल्दी माननीय सांसद जी बाहर आएंगे और फिर उसके बाद उत्तरप्रदेश में एक बड़ा अभियान सांसद जी के नेतृत्व में हम लोग शुरू करेंगे। जैसे पहले हम लोगों ने उत्तरप्रदेश में लगातार सांसद जी ने उत्तरप्रदेश में किसानों के, मजदूरों के, नौजवानों की आवाज उठाई, उस आवाज को हम लोग बुलंद करने का काम करेंगे।
बहुत बहुत धन्यवाद। तो जाहिर है कि यहाँ पर तैयारी है कि जिस तरह से Sanjay Singh नामांकन दाखिल करेंगे तो उत्तरप्रदेश से तमाम कार्यकर्ताओं को बुलाने की, और देखना ये भी होगा कि, अ, जिस तरह से उत्तरप्रदेश के प्रभारी रहे हैं Sanjay Singh, वहां पर आने वाले लोकसभा चुनाव में भी आम आदमी पार्टी की क्या रणनीति होती है। कैमरामैन अनिल जायसवाल के साथ पंकज जैन, दिल्ली।